एक आम आदमी की बात करी जाएगी, उनको लगता है थोड़ी सी एफडी पड़ी है और पॉलिसी है मेरी।
मुझे नहीं लगता है कि इंश्योरेंस पॉलिसी लेके किसी ने वेल्थ क्रिएशन किया हो।
इक्विटी के अलावा शायद रियल स्टेट भी ऐसी चीज है जो इन्फ्लेशन को शायद बीट कर देता है।
I will make myself a fool by over paying. तो मेरा ये मानना है कि मेहनत का पैसा मैं क्यों ये सब झमेले में पड़ूँ।
इंडिया का टाइम आएगा।
इसका मेरे हिसाब से मुझे कोई जवाब नहीं पता है। The truth is somewhere in the middle. The word BRICS was coined. अब आज वो ब्रिक्स में से सिर्फ आई बचा है। वो बी का रिटर्न बहुत खराब है, आर में वॉर चालू है। एग्जैजरेशन के लिए मैं बोल रहा हूँ कि बर्कशायर हैथवे हमारे लिए काम करता है, Warren Buffett. आज मैं बोल सकता हूँ कि टिम कुक मेरे इन्वेस्टर के लिए काम करता है।
पर सर वो जो आपका फिगर है वो मेरे को हॉन्ट कर रहा है।
किसी ने मेरा एक इंटरव्यू लिया था और उसका टाइटल रखा था the man who manages one lakh forty seven thousand crores. उस दिन भी हमारे सबकी फट गई थी। फर्स्ट डिस्क्लेमर कि मैं ये पूरा पैसा मैनेज नहीं करता हूँ।
लर्निंग से ही अर्निंग होती है।
बट हम क्या लर्निंग्स और क्या इन्फ्रेंसेस ड्रॉ करते हैं हर फेज में। इंडिया में बाहर से जितने भी सीईओ आते हैं ग्लोबल कंपनीज के, वो आके क्या बोलते हैं कि ये सेंचुरी इंडिया की है। तीसरे दिन वो चाइना में जाता है जहाँ पे पिछले दस साल बीस साल का रिटर्न नेगेटिव है, फिर भी ये बोलता है ये सेंचुरी चाइना की है। वहाँ तो उल्टा बोल भी नहीं सकता है कुछ, वो शायद बाहर नहीं निकल पाया।
हाँ, पता नहीं गायब हो जाए। Welcome Kalpen ji to the podcast. आपको stock market में जितने भी लोग काफ़ी समय से वर्क कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो सब लोग जानते हैं कि आपके लेजेंड्स आपने क्या क्या चीज़ें की है। बट जो नए बंदे हैं, अभी फॉर एग्जांपल 25 साल का यंगस्टर है, पहली बार stock market में आया, तो he wants to know and कोशिश रहेगी कि इस पॉडकास्ट से बहुत सारी चीज़ें सीखे। तो सबसे पहले सर आप अपनी जर्नी के बारे में एक बार अगर बताना चाहेंगे ऑडियंस को कि कैसे आपकी जर्नी स्टार्ट हुई, how you how did you enter into stock market and how was it overall.
मेरी जर्नी के बारे में मैं आपको अगर बताऊंगा तो आपको लगेगा कि ये बहुत ही मेहनत की, इंटेलिजेंस की और प्लानिंग की जर्नी है, लेकिन सच ये है कि ये एक रैंडमनेस की जर्नी है। Almost all decisions just, I never took decisions, things just happened. So by education I am a chemical engineer and an MBA. Chemical engineering करने के बाद I worked in the chemical industry for a year and वहाँ पे ज़्यादातर मशीन्स और फ्यूल्स से काम होता था, राइट, केमिकल्स और बॉयलर्स और इन सब के साथ काम होता था। और uh, मेरे पहले छः महीने में मैं एक ऐसी फैक्ट्री में था जो मेरे घर से दो ढाई घंटे दूर थी। सुबह चार बजे उठ के जाना पड़ता था और फैक्ट्री में अगर एक बार पहुंच गए तो सिर्फ मशीन्स ही होते थे, कंप्यूटर स्क्रीन्स होते थे, बट नो ह्यूमन बींग्स दूर दूर तक। तो तब समझ आया कि शायद आ, आ, मुझे ये काम में इतना मज़ा नहीं आ रहा है और उससे दूर भागने के लिए ऐसे बाकी सब इंजीनियर्स के साथ दोस्तों से बात हो रही थी तो लोगों ने बोला कि आइडिया एक ही है इसमें कि अगर आपको नौकरी से दूर भागना है तो वापस पढ़ाई की तरफ जाओ। जो छोड़ के आए थे कि इंजीनियरिंग हो गई, पढ़ाई हो गई, तो फिर से उसी की तरफ जाते हैं। Lot of friends went to US, I came back to do MBA. So I thought the only way to change the field is कि अगर मैं एमबीए करूँगा दो साल फिर से ब्रेक मिल जाएगा फ्रॉम जॉब एंड कुछ नया पता चलेगा क्या होगा। तो वो एक पहला टर्निंग पॉइंट था कि जिस इंडस्ट्री में जाने के लिए दस साल, फिर दो साल साइंस, फिर चार साल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, सोलह साल जो सोच के काम किया उससे सत्रहवें साल में डिसाइड किया कि कुछ और करना है। और ये मेरे लिए बहुत बड़ी लर्निंग है कि हम जो सोचते हैं कि हमारे प्लान से ये होता है, काफ़ी टाइम उसका उल्टा होता है या हमें पता ही नहीं होता है कि हमारा प्लान जो है सही है कि नहीं है। तो एक चाइनीज़ सेइंग है जो बोलती है कि when men plan gods laugh. तो ये मेरा एक पहला एग्जाम्पल था। फिर एमबीए किया मैंने और एमबीए में कैंपस में एज़ यूजुअल बहुत सारी कंपनीज आई थी और ऐसा नहीं था कि मैं इतना इंटेलिजेंट था कि डे वन पे मुझे कोई भी कंपनी आके उठा ले। तो जो कंपनी थी उसमें मुझे इंटरव्यू में बैठना था, तो one of the company which selected me was L and T finance और मुझे ट्रेजरी टीम में रोल मिल गया। तो that is how engineering के बाद मार्केट्स में मेरी एंट्री हुई। And like I said, this is very random. It's not that I knew कि मुझे मार्केट्स के फील्ड में जाना है, it is not that I knew मुझे stock market में इंटरेस्ट है, मुझे ऐसा कोई इंटरेस्ट नहीं था। uh, uh, उन उन ज़माने में तो यही था कि पेरेंट्स आपके पीछे खर्चा करते हैं आपको पढ़ाई करा कराने के लिए। They burn the midnight oil, they work hard. Both my parents they work till the age of sixty five so that you know basic education to all the children in the house was taken care of. तो एक खाली कमिटमेंट था कि उन्होंने जो किया है तो अभी फोकस करके काम करना है और um, जो भी पगार मिला उससे शुरुआत हो गई। तो that's how I came in the field of investing. L and T Finance used to manage part of the portfolio of L and T in those days, ninety eight, ninety eight, ninety nine में। और ये शुरुआत का टाइम था जब एक्चुअली uh, आज जब हम मिले हैं तो ये ऐसा दौर है जब म्यूचुअल फंड सही है एक टैगलाइन है, वो ऐसा दौर था जब म्यूचुअल फंड नहीं है, uh, वो वाला दौर था, क्योंकि म्यूचुअल फंड क्या है किसी को मालूम ही नहीं था।
हम्म।
एल एन टी एक बहुत ही आइकॉनिक कंपनी है और तब भी थी, जिन्होंने तब बोला कि ये एक अच्छा व्हीकल है और हमें अपना कॉर्पोरेट ट्रेजरी का पैसा मार्केट में जो हम लगाते हैं मार्केट में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली म्यूचुअल फंड के थ्रू लगाना चाहिए।
हम्म।
और उसके वजह से मुझे चांस मिला। एक फ्रेशर एमबीए को कोई कंपनी बोलती है लो 500 करोड़ का पोर्टफोलियो और सीखो म्यूचुअल फंड क्या है एंड शुरुआत करो इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये मेरी करियर की पहली जर्नी थी। और उस ट्रेजरी में हम apart from buying government bonds, inter corporate deposits, we started investing in mutual funds and the mutual fund industry was just opening up. उस ज़माने में पब्लिक सेक्टर के म्यूचुअल फंड ज़्यादातर थे और तीन चार फॉरेन पार्टनर्स के साथ इंडियन mutual funds ने अपनी जर्नी शुरू की थी नाइन्टी फाइव नाइन्टी सिक्स में। तो मुझे uh, हम हमने एल एन टी का पैसा पाँच छः म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना शुरू किया और लक बाय चांस वही फेज़ था जब इंडिया के तब इंटरेस्ट रेट्स बहुत ज़्यादा थे और पंद्रह सोलह परसेंट के इंटरेस्ट रेट थे।
हम्म।
तो जो कॉर्पोरेट इंडिया का आज आर ओ ई भी नहीं है उतना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड का रिटर्न देता था, राइट।
क्या बात।
आर ओ ई आज भी पंद्रह परसेंट है निफ्टी फाइव हंड्रेड का।
हम्म।
Most companies don't make 15% ROEs. A sovereign government of India bond for 10, 20, 30 years was paying 14, 15%. So rates were that high. और
तो इनिशियली बहुत जल्दी, बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा कमा लिया काइंड ऑफ।
नहीं तो उसके बाद आरबीआई ने 98 99 में इंटरेस्ट रेट्स को लिबरलाइज करके मार्केट लिंक्ड होने दिया और धीरे धीरे रेट्स नीचे आना शुरू हुए। तो, तो सिंपल रूल है कि आपने पोर्टफोलियो में अगर 15% यील्ड करने वाला बॉन्ड खरीदा तो उतना तो मिलना ही है।
हम्म।
उसके बाद जब इंटरेस्ट रेट नीचे आने लगे तो कैपिटल गेन मिलता है उस पर। तो पहले छः आठ महीने में अठारह बीस बाईस तीस तीस परसेंट का रिटर्न पहले साल में एनुअलाइज बना।
क्या?
तो सबको लगा कि स्किल है, मुझे भी लगा स्किल है, जबकि आज भी मुझे पता कि वो स्किल नहीं था, वो नसीब था, वो रैंडमनेस थी। और मेरे कंट्रोल में ये बड़ा पैसा म्यूचुअल फंड में लगाना था, तो म्यूचुअल फंड के सीईओज और हेड ऑफ सेल्स मिलने आते थे कि आपका पैसा आप हमें दो, जो कंपटीशन होता है, तब आज चालीस है तब चार थे।
हम्म।
तो उनके साथ एक से बात करके सीखा कि क्या सही सवाल पूछने चाहिए दूसरे को, तो दूसरे से बात करके सीखा तीसरे को क्या पूछना चाहिए। तो हर आदमी को लगा कि शायद या इंटेलिजेंट सवाल पूछता है तो इसको बहुत ज़्यादा पता होगा। और फिर प्रूडेंशियल आईसीआईसीआई में मुझे उन्होंने इनवाइट किया कि एक ऐसा रोल है और इस रोल के लिए हम लोगों को मिल रहे हैं, if you are interested. Incidentally you spoke about Ashish few minutes back.
हम्म।
Ashish के थ्रू मेरा सीवी प्रूडेंशियल आईसीआईसीआई के हेड ऑफ सेल्स के पास गया, because he was working there as a trainee and he was one of the sharpest talent in the industry then and today also.
okay.
तो through him my CV went to the head of sales. फिर उसने मुझे इनवाइट किया और इंटरव्यूज़ हुए दो तीन। मेरे पास और एक ऑफर था I think I F L का, निर्मल जैन की कंपनी, एंड ये again is a very iconic entrepreneur, but उनकी ऑफिस छोटी थी और प्रूडेंशियल की ऑफिस बहुत बड़ी थी। तो आप देखिए आदमी डिसाइड भी करता है तो कैसे गलत रीज़न की वजह से करता है। तो मैंने बड़ी ऑफिस का ग्लैमर देखा और I said that okay, I'll join Prudential.
वो बड़ा ऑफिस मिलेगा।
I, IFL also created a very big company over time. But that is how uh, I'm saying role of randomness. And that's how I joined the fund industry.
एक और चीज़ जैसे भी रैंडमनेस है, जो इसको वैसे भी कहते हैं कि जो काम अपन सोचते हैं कि यार मैं ऐसे कर लेता हूँ, मैं वैसे कर लेता हूँ, वो शायद लिमिटेड होता है, पर जहाँ अपन को डेस्टिनी पकड़ के ले जाती है वो ज़्यादा बड़ा रोल होता है। मतलब अगर अपने जो प्लानिंग के साथ अपन ना सोलह साल की पढ़ाई, मेहनत, प्लानिंग करके जो चीज़ की, उसमें अगर मान लो रह जाते बीस साल और, तो वो उतना बड़ा कभी स्कोप नहीं बनता है, उतनी लर्निंग नहीं होती जितनी अपन ने एकदम रैंडमनेस ने उठा के अपने को जो इनिशियली चार पाँच साल में आपको जो लर्निंग मिली वो उतनी लर्निंग उतने बीस साल में भी शायद नहीं मिल पाते।
बराबर है, बिल्कुल ना हो
तो रैंडमनेस अच्छा, लेकिन one of the thing I would appreciate here कि आपकी हम्बलनेस, क्योंकि नॉर्मली आपने कहा ये सब कुछ रैंडमनेस से हुआ, मैं कोई इंटेलिजेंट नहीं था, ये हुआ वो हुआ। वैसे I though the industry knows that you are very intelligent, but वो हम्बलनेस ना, हाँ हाँ,
वो तो हर आदमी के पास जिसके पास टाइटल होता है ना तो एक स्टीरियोटाइप है कि सीईओ है तो इंटेलिजेंट होगा ही, जरूरी नहीं है। I am intelligent, I am not discounting that, but I am just trying to say that with time I have realized that We all as human beings bow to authority कि जिसके पास टाइटल है उसकी रिस्पेक्ट टाइटल की वजह से ज़्यादा होती है more than the person.
हम्म।
So these are learnings and investing में particularly one of the premise that I have learned and I tell everyone इसकी जस्ट बिकॉज कोई टाइटल वाला आदमी आपको कुछ बोल रहा है डजेंट मीन वो सही है।
अथॉरिटी बायस में फंस जाता है आदमी कि अच्छा अरे तो अरे तो प्रेसिडेंट साहब बोल रहे हैं।
अथॉरिटी बायस में फंस जाते हैं। सीईओ ने बोला या सीआईओ ने बोला, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये आपकी हम्बलनेस है सर आपके कि क्योंकि normally anyone who is very successful आप उसे स्टेज पे आके पूछेंगे आप कैसे हुआ, बोले मुझे तो पता ही था, <laughs> मैं तो बचपन में डायरी में लिख लिया था बड़े होके फाइनेंस में जाएंगे, इतना बड़ा फंड संभालेंगे, लेकिन वो हुआ होता नहीं है, होता चीज़ कुछ और है, वो कहता है। सो देन नाउ सर अभी आपने फाइनेंस की सेक्टर में आया और मेरे हिसाब से आपने उस समय म्यूचुअल फंड या इन चीज़ों को चालू किया जब म्यूचुअल फंड खुद शुरुआत हुआ था। तो आई वुड से कि म्यूचुअल फंड और आपकी शुरुआत लगभग साथ साथ ही हुई।
साथ में हुआ।
तो अभी ये इंडस्ट्री, तब जो इंडस्ट्री थी और आज इंडस्ट्री थी, बहुत फर्क आ गया। तो अगर आप इसको अगर एक दो लाइन में, एक दो पॉइंट में बोले कि क्या डिफरेंस आया मेजर 25 साल में, क्या चीज़ बदल गई?
जैसे मैंने बताया ना कि वो म्यूचुअल फंड नहीं है का दौर था और आज म्यूचुअल फंड सही है का दौर है।
सही है क्या दौर?
वो दौर था जहाँ पे ओल्ड फैशन investing पे ज़्यादा भरोसा था लोगों को।
हम्म।
आज ये ऐसा दौर है जहाँ पे लोग पहली कमाई से म्यूचुअल फंड से अपने investing की शुरुआत करते हैं। वो ऐसा टाइम था जब पचास साठ साल की उम्र के लोगों को भी म्यूचुअल फंड क्या पता नहीं था। आज लोग अपना अपने घर में जब बच्चे पैदा होते हैं तो पहले दिन से या पहले महीने से उनकी SIP शुरू करते हैं, या जब नौकरी शुरू होती है तो पहले कमाई से ही एक SIP दस दस बीस बीस साल की लोग शुरू करते हैं। तो एक अवेयरनेस बहुत बड़ी हद से बड़ी है। ऑफकोर्स ये अवेयरनेस में भी रोल है पिछले तीन चार साल की तेज़ी का।
हम्म, हम्म,
अगर ये पिछले चार साल में तेज़ी की बजाय अगर मंदी होती तो शायद alternate history could have been very different. शायद आप मेरा पॉडकास्ट भी ना लेते हैं बिकॉज इतनी फैशनेबल कैटेगरी ना होती है। तो आई थिंक फ़र्क ये हुआ है कि इन्वेस्टर्स भी अभी uh, uh, क्या बोले you know उस ज़माने में फिक्स्ड रिटर्न का प्रेफरेंस था, uh, और आज की तारीख में अनसर्टन रिटर्न में भी लोग पैसा लगा रहे हैं विद द होप कि अगर मैं आज अनसर्टन रिटर्न वाले एसेट क्लास में पैसा लगा रहा हूँ, hopefully it will compensate me for the short term uncertainty. लोगों ने वॉलेटिलिटी को बेहतर तरीके से एम्ब्रेस किया है सिंस देन टिल नाउ. और बहुत बड़ा एक डिफाइनिंग फेज जो मेरे हिसाब से पिछले चार पाँच साल में हुआ है वो ये है कि इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, नोइंगली और unknowingly, many investors have chosen S I Ps and asset allocation funds का कॉम्बिनेशन।
हम्म,
अब ये जो कॉन्सेप्ट है SIP का, ये डिसिप्लिन का कॉन्सेप्ट है कि आप हर महीना पैसा लगाओगे तो अपने आप बाजार के उतार चढ़ाव को एवरेज कर लेते हो, अपने आप मंदी में यूनिट्स खरीद लेते हो। नॉर्मल मार्केट में, नॉर्मल कंडीशन में मंदी में लोग बोलेंगे पैसा नहीं डालना चाहिए, बट ये आप, ये SIP आपको पूछे बिना आपके यूनिट्स खरीद लेता है।
नहीं डाल।
तो लोगों ने प्रोसेस को एम्ब्रेस कर लिया है।
हम्म,
और एसेट एलोकेशन भी यूनिवर्सल ऐसा प्रोसेस है जो आपको तेजी में उस एसेट क्लास में कम लगवाता है पैसा और मंदी में ज़्यादा लगवाता है। Left to ourselves we do the opposite.
Hmm,
So what has happened intentionally or unintentionally in the last five years, most money has uh, you know come in the fund industry through a combination of these two processes. Uh, funds which have become very large in size are hybrid funds, which have a combination of two or three asset classes.
hmm,
And um, the percentage of flows or the medium through which money is coming uh, in the largest proportion is SIPs. So ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन है is unimaginable because इससे क्या हो रहा है, मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल बताता हूँ। जब तेईस मार्च दो हज़ार हुआ, दो हज़ार बीस हुआ था, जस्ट चार साल पहले, जिस दिन कोविड का सबसे बड़ा करेक्शन हुआ, लॉकडाउन अनाउंस हुए, अम, मेरा ये मानना है कि मैं काफ़ी हद तक एक अच्छा डिसिप्लिन इन्वेस्टर हूँ और मुझे बहुत क्लियरली पता है कि लॉन्ग टर्म में इंडिया में पैसा बनना है तो शॉर्ट टर्म में जब जब करेक्शन होता है पैसा लगाना चाहिए।
हम्म,
इसमें कोई, ये तो बीस साल की मेरी you know experience की लर्निंग है। तो वो उस दिन जब मौका मिला तो उस दिन पैसा लगाने का दिन था, बट उस दिन भी हमारे सबकी फट गई थी कि ये तो अभी शुरुआत है।
हम्म। <laughs>
आ, हाँ, who knows and genuinely who would have known.
आगे जाने क्या क्या होगा।
लेकिन उस दिन मेरा मेजर पैसा हमारे dynamic asset allocation fund में है। उस दिन, उस दिन और उस हफ्ते में मुझे पूछे बिना मेरे फंड ने अपना इक्विटी एक्सपोजर तीस परसेंट से जाके पचास परसेंट और पचास से जाके सत्तर परसेंट कर दिया। तो left to me with all my intelligence and good intention, I would have not done justice to my behavior. I would have said I'll wait for some time. जबकि वो ऑटोमेटेड फॉर्मूला ने अपने आप इक्विटी रिस्क बढ़ा दिया क्योंकि वो सही था करना। So basically what I'm saying is that most investors have embraced rules-based uh, approach of investing. SIP is a rules-based approach and asset allocation is a rule-based construct. And ये सिर्फ डीएसपी की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे इंडस्ट्री में सबसे बड़ा ग्रोथ ये दो कॉम्बिनेशन में आया है। तो ये बहुत बड़ा फर्क है बीस, बीस पच्चीस साल पहले और आज।
तो सर जैसा आपने बताया, और ये जो दर्शक है, ऑडियंस है, उनके लिए देखने वाली बात है कि आपको एक्सपीरियंस है, आपके पास एक्सेस है, नॉलेज है, एवरीथिंग, बट बिहेवियर जब आदमी का जो ह्यूमन साइकोलॉजी है वो सबको टेक ओवर कर लेता है। तो अगर आदमी के ऊपर छोड़ दिया कि भैया तुम देख लो क्या करना है, तो फिर तो हमारा इमोशन टेक ओवर कर लेगा, कभी फियर में गलत डिसीजन लेगा, कभी ग्रीड में गलत डिसीजन लेगा। पर ऐसा ही भी एक ऐसा टूल हो गया जहाँ पे फियर और ग्रीड दोनों को सरपास करके प्री डिसाइडेड जो सेट रूल है उसके हिसाब से बिजनेस करता है, उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट होता है, तो चीज़ें आगे बढ़ती जाती है।
बिल्कुल,
और एस आई पी के बारे में वैसे भी एक सेकेंड वर्ड यूज लेते हैं कि it is a forced saving. अगर तुम्हें बोला जाए कि यार हर महीने की पाँच तारीख को दस हज़ार बचा के डालना, तो तुम शायद नहीं डालोगे, पर हंड्रेड परसेंट नहीं डालोगे।
एब्सोल्युटली, शायद नहीं, हंड्रेड परसेंट नहीं डालूँगा।
एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चौथे महीने कम डालोगे, पांचवें महीने भूल जाओगे। एस आई पी का मतलब है हर महीने की पाँच तारीख को अपने आप चला जाएगा, तुमको सोचना ही नहीं।
बिल्कुल।
तो it is the best tool जो ईजाद हुआ, और इसी की वजह से जब नाइनटीन थाउजेंड करोड़ की एस आई पी होने लगी monthly, which is big.
तो सर एक चीज़ है कि जैसे एक बात कहते हैं कि इंडिया का टाइम आएगा, कई लोग कहते हैं नहीं नहीं इंडिया का टाइम आ गया, और कई लोग कह रहे हैं नहीं ये तो जुमला है, इंडिया का टाइम तो ऐसे कहते रहते हैं आएगा आएगा, आता तो कभी है नहीं। तो आपका जो अनुभव एक्सपीरियंस अब तक का और जो चीज़ें आप देख रहे हैं, क्या लगता है आपको इन तीनों में से ये जुमला है, आएगा या आ चुका है?
देखो, जुमला तो नहीं है, इसीलिए मैं आपके सामने बैठ के बात कर रहा हूँ और आ, मैं बहुत क्लियर हूँ। मैं एज एन इंडिविजुअल और जो कंपनी में मैं रिप्रेजेंट करता हूँ एज अ ग्रुप डीएसपी, कि हम लोगों की मेहनत के पैसे से धंधा चलाते हैं, तो उसमें सच बोलना बहुत ज़रूरी है और रिस्क में गाइड करना बहुत ज़रूरी है। We don't want to over promise and give wrong expectation. तो अगर जुमला होता तो हम ही आपसे पैसा नहीं लेते।
हम्म,
By the way, DSP is known to be the first fund जिसने दो हज़ार I think सोलह में uh, या सत्रह में जब स्मॉल कैप फंड में पहली बड़ी तेज़ी हुई थी, हमने अपना फंड बंद कर दिया था। हमने बोला पैसा मत दो हमें। हमने बोला कि ये कैटेगरी अभी थोड़ी रिस्की हो रही है। और वो उस दिन था जब हमारे फंड में 65% flows were coming in our small cap fund. It time it was called that time the micro cap fund.
Okay.
It happened to be rated by one of the news uh, magazine as the best fund of the world. And there is no concept like the best fund of the world. This is another mistake people make uh, कि एक साइकिल में जो अच्छा है उसको बेस्ट बोल देता है, because uh, वो nothing is permanent. But on in that moment we had said don't give us money. So what I am trying to highlight is कि जुमला नहीं है। अब इंडिया का टाइम आ गया है या आएगा, इसका मेरे हिसाब से मुझे कोई जवाब नहीं पता है। मुझे ये पता है कि ये देश में डेमोक्रेसी है तो और और कैपिटलिज्म के लिए रिस्पेक्ट है, जिसके वजह से country like US has you know really flourished और उसके इक्विटी इन्वेस्टर्स ने पैसा बनाया है। और दूसरा, इस देश के पास एशिया की सेविंग्स की स्ट्रेंथ है। Normally Americans don't save much, Asian save a lot, but in most parts of Asia democracy नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन है हमारे पास फ्रॉम अ सेटअप पर्सपेक्टिव कि सेविंग्स रेशियो हमारा बेहतर है because as human beings we are better savers as Asians as Indian, हमारे कल्चर में वो है। खाली सेविंग का जो तरीका था वो बदला है म्यूचुअल फंड के ग्रोथ की वजह से, म्यूचुअल फंड की अवेयरनेस की वजह से। और सेव तो चलो हम कर भी ले, बट अगर वो एसेट क्लास गलत हो, और सेव हम कहाँ कर रहे हैं, हम धंधे में सेव कर रहे हैं, वी आर बाइंग बिजनेसेस। आज जब आप हमारे फंड में पैसा देते हो तो हम 20 से 40 से 50 बिजनेसेस में पैसा लगाते हैं। तो ये जानना ज़रूरी है या ये होना ज़रूरी है कि ये बिजनेसेस अच्छा करे। Number one, these businesses have to do well. And India में जो बिजनेसेस लिस्टेड है, इसमें आधे बिजनेसेस की प्रॉफिटेबिलिटी इंडिया के डेस्टिनी से आती है या इंडिया के लोकल ग्रोथ रीजंस की वजह से आती है, और आधे प्रॉफिट पूल्स जो है वो दुनिया के ग्रोथ से, ग्रोथ पे डिपेंडेंट है। तो uh, मेरा ये मानना है कि the truth is somewhere in the middle. India का टाइम आएगा, ये मुझे ओवर कॉन्फिडेंस पे नहीं खेलना है। इंडिया uh, हर साइकिल में बेहतर होते जा रहा है, और लेकिन हमें बहुत चीज़ों में इम्प्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि एवरीथिंग is done.
There is a lot of room to improve on many many parameters. आज भी हमारा पर कैपिटा ढाई सौ डॉलर है। आज भी हम जब बाहर घूमने जाते हैं तो कन्वर्जन पहले करते हैं कुछ खरीदने के लिए।
हम्म।
तो मैं बोलूँगा कि इंडिया का टाइम उस दिन आ जाएगा जब कोई अमेरिकन यहाँ आके you know convert करे कि you know, तो टाइम है उसके लिए।
उसमें तो काफ़ी टाइम लगेगा।
बट वही एक अपॉर्चुनिटी है कि अगर हमने you know हर पाँच पाँच साल में प्रोग्रेस करके बेहतर बिजनेसेस बना लिए और उन बिजनेसेस के हम शेयर होल्डर बन गए by either owning equity directly और through mutual funds.
hmm, hmm,
What is mutual funding? It is giving you ownership in businesses and it is making the top CEOs of the country work for you at a nominal cost of 1 to 2%. Direct plan में एक टका, रेगुलर प्लान में दो टका। Not just the CEOs of the country. आज मैं ये बोल सकता हूँ, एकदम एग्जैजरेशन के लिए मैं बोल रहा हूँ कि बर्कशायर हैथवे हमारे लिए काम करता है, Warren Buffett, because मेरे एक फंड में सात परसेंट एक्सपोजर बर्कशायर हैथवे में है।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
um, आज मैं बोल सकता हूँ कि टिम कुक मेरे इन्वेस्टर के लिए काम करता है दो परसेंट की फ़ी पे, because some of our funds have exposure to Apple का स्टॉक। हम ये बोल सकते हैं कि CEOs of most uh, good Indian companies are effectively, you know, helping us achieve better future. So that is the concept. So now, uh, uh, having, you know, gone through these stories of India का टाइम आएगा, नहीं आएगा, जाएगा, there are years when India का टाइम खराब होता है, there are years when India का टाइम बहुत अच्छा होता है. Um, both things will happen. Uh, मेरा ये मानना है कि investing uh, साइकिल्स की गेम है। uh, अच्छे टाइम के बाद बुरा टाइम आता है, बुरे टाइम के बाद अच्छा टाइम आता है। Nothing lasts linearly forever.
Hmm.
Uh, cycles can be 7 years long, cycles can be 3 years long. 93 से 2023 is, um, 20, 30 years. In 93 से 2003 zero return था market में। 2003 से 2007 निफ्टी 7 गुना ऊपर गया था, 700% से, सिर्फ 4 साल में। उसको लोग मदर ऑफ बुल रन बोलते हैं। और उन 4 सालों में स्मॉल कैप इंडेक्स 1500% ऊपर गया था, सिर्फ 4 साल में। ये तेजी तो कुछ भी नहीं है, बट वो बबल बन गया।
हम्म, हम्म,
तो उस समय में भी हमने ये बोला था कि भयंकर तेजी होगी और इंडिया will become China और better than China and so on and so forth. Asia will become bigger than you know many other parts of the world. The word BRICS was coined. अब आज वो ब्रिक्स में से सिर्फ आई बचा है from a market return point of view. वो बी का रिटर्न शायद बहुत ख़राब है, आर में वॉर चालू है, सी अनफॉर्चुनेटली दुनिया का बेस्ट ग्रोथ रेट है उसके पास।
और तो हट गया, हाँ। हम्म।
चाइना में आज भी इंडिया से ज़्यादा ग्रोथ है, पिछले 20 साल का नंबर आप देखो तो, बट उस ग्रोथ की क्वालिटी क्या है पता नहीं है, उस ग्रोथ की ऑनेस्टी क्या है पता नहीं है, वो नंबर सही आज लोग डाउट कर रहे हैं। जब रिटर्न आ रहा था stock market में तो कोई डाउट नहीं करता था, आज 20 साल का रिटर्न जीरो हो गया है। और चौथा बचा South Africa, I don't track that market तो मुझे पता नहीं है। तो we have been fortunate, but what I am saying is that what looked glorious then did not play out. We have to be optimistic about India's growth, but we cannot be um, uh, you know, uh, delusional that ये वन साइडेड होगा। दूसरा, growth rate does not necessarily mean stock market return. So, uh, like I said, uh, 2008 से 2024 में चाइना का ग्रोथ रेट इंडिया से बेटर है, uh, बल्कि चाइना का ग्रोथ रेट यूएस से भी बहुत अच्छा है।
हम्म,
इंडिया का ग्रोथ रेट यूएस से भी बेटर है, but stock market return US investor को ज़्यादा मिला है, because वहाँ की कंपनीज ने बहुत बड़ी मार्केट कैप बनाई, इनोवेशन किया, अ, वहाँ की कंपनीज दुनिया भर के प्रॉफिट पूल में खेलती है।
हम्म,
अ, हमारा खर्चा उनका रेवेन्यू है। आज आप फ़ोन देख लो, वो फ़ोन पे एक ऐप है जिसमें वो आपको बताता है कि पूरे दिन में आपने कितने, कहाँ कहाँ पे टाइम स्पेंड किया, फेसबुक पे कितना, यूट्यूब पे कितना, अमेजॉन पे कितना। तो उसमें आपको शायद सब ग्लोबल ब्रांड, यूएस की ब्रांड दिखेगी। And then the last point I want to say is that पैसा बनेगा जब हम जिन कंपनीज में पैसा डालते हैं वो कैपिटल को रिस्पेक्ट करेंगी, सिर्फ ग्रोथ से पैसा नहीं बनता है।
हम्म,
See, if a company और a country grows at, at a high rate, but if that growth rate, um, is, um, you know, not creating return on equity or profitability better than cost of capital.
Hmm,
Cost of capital is let's say 8-9%, uh, equity premium देके 10-11 टका दे दो आप, वो आरओई अगर, uh, cost of capital को बीट नहीं करता है, that extra growth is cancerous. That growth does not lead to stock market or portfolio return. So we have to be worried about अपने पोर्टफोलियो का क्या होगा अगले 10, 20, 30, 40 साल में। और अगले 2 साल में तेजी है मंदी ऑनेस्टली मैटर नहीं करती है, because हम पैसा 2 साल में नहीं निकालने वाले हैं। अब मेरे लिए तो मैं जब रिटायर, सी आज, आज शायद रिटायरमेंट यंग आपके ऑडियंस में अगर यंग लोग हैं तो शायद सोचेंगे कि I don't need to worry about retirement, but आप मान लो 10, 20, 30 साल के अलग-अलग गोल्स जो होते हैं, घर का गोल होता है, मेडिकल एक्सपेंसेस होते हैं, फैमिली के नीड्स होती है, ये सब बैक एंडेड गोल्स है।
सही बात।
तो मेरा ये मानना है कि we should wait also for bear market because it will help us accumulate more units. तो 2098 से 2008 मेरा अप्रोच था कि मार्केट जब ऊपर जाता है मुझे बहुत खुशी होती थी क्योंकि मेरी एनएवी ऊपर जा रही थी।
हम्म, हम्म।
But I realize much later that I was not able to acquire more units because as NAVs rise you acquire less units. फिर जब 2008 से 13 में जीरो रिटर्न बना 5 साल, so I want to tell viewers that there are periods when 3 to 5 returns will be zero, have been zero. Don't extrapolate last 3 years का 40% into future. Long term return 12 से 13% ही है निफ्टी का,
ह्यूमन माइंडसेट एक्चुअली जो Recency bias.
recency bias. So all I'm trying to say is, uh, um, this too shall pass. Good times will change into tough times. Tough times will come back into good times. We have to be aware of it and be prepared for it. We cannot eliminate times. We cannot eliminate cycles. तेजी में don't get carried away and you know increase risk which you cannot digest. और मंदी में don't get so scared that जब अपॉर्चुनिटी आपके सामने, अ, नॉक कर रही है, अ, आप डरे, डर के घर में बैठे हो। तो ये, ये साइकिल्स को आज जो पहली बार आ रहा है, अ, मेरा मैसेज सिर्फ ये है कि साइकिल्स को समझिए और, अ।
एक्स्ट्रापोलेट मत कीजिए, अच्छे टाइम को भी परमानेंटली एक्स्ट्रापोलेट मत कीजिए, बुरे टाइम को भी एक्स्ट्रापोलेट मत कीजिए। और आ, सिर्फ इंडिया का टाइम अच्छा है या बुरा है वो लेंस से आप पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हो। आपका जो पोर्टफोलियो है it has to be diversified. And today mutual funds, the reason why mutual funds of India are one of the best democratic vehicle to save money is because एक ही फंड के अंदर आपके पास चॉइसेस है। जैसे आ, हमारे पास एक फंड है जिसका नाम है मल्टी एसेट फंड, उसमें हम इंडिया के अच्छे स्टॉक्स खरीदते हैं, उसमें हम दुनिया के भी अच्छे स्टॉक्स खरीदते हैं, उसमें हम थोड़े बॉन्ड्स भी लाल डालते हैं कि जब जब stock market नहीं चलेगा तो बॉन्ड मार्केट से सात आठ टका रिटर्न निकल जाएगा, और उसमें बीस परसेंट गोल्ड भी है। तो जैसे पिछले तीन चार महीने में स्टॉक्स नहीं चले, गोल्ड ने दस टका रिटर्न दे दिया, तो अपने पोर्टफोलियो को वो कम वॉलेटिलिटी के साथ आगे बढ़ाते रहेगा। रिटर्न शायद एक दो टका कम हो जाएगा इक्विटी से, लेकिन एक्सीडेंट्स कम होंगे, फ्लक्चुएशंस कम होंगे। और लास्ट पॉइंट मुझे ये बताना है कि so so basically investor can you know take advantage of multiple opportunities over and above the opportunities that Indian companies offer to us.
Got it. तो लर्निंग मेन चीज़ ये है कि आपका इंडिया का टाइम बहुत अच्छा है, मान लो बहुत अच्छा काम कर रहा है, पर आपके पोर्टफोलियो में अगर वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा तो आपके कोई मतलब का नहीं है।
कोई फायदा नहीं है।
और आपका अगर इंडिया का टाइम अच्छा नहीं भी चल रहा लेकिन आपका पोर्टफोलियो परफॉर्म कर रहा है तो आपके लिए तो अच्छा है। तो कुल मिला के हाँ हाँ
वो थोड़ा रेयर होगा कि आपका पोर्टफोलियो अगर इंडिया ने अच्छा नहीं किया तो आपका पोर्टफोलियो अच्छा करे, unless it is diversified into global stocks और other asset classes, which is why diversification becomes important.
मतलब पॉइंट है कि भाई Country की ग्रोथ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए आपके पास पोर्टफोलियो में क्या चीज़ पड़ी है वो इंपॉर्टेंट।
में क्या है और उनकी जो कंपनीज है वो सही है कि नहीं। And the last point which I was about to say is that काफ़ी टाइम क्या होता है कि किसी भी देश के जो ग्रोथ के एक्सपेक्टेशन है वो बाजार में आ जाते हैं, और ये ऐसा फेज है because of you know great digital explosion, information is reaching at the same speed to me as the CEO of my mutual fund company, to all my fund managers, and uh, uh, to the you know most common man in Jaipur, right?
हम्म
सबको एक ही टाइम पे तो आर्बिट्राज नहीं है। तो बाजार में स्पीड <coughs> काफ़ी, cycles are very short and fast. Now lot of good news gets priced in. तो uh, आप देखोगे तो जैसे चाइना में अगर ग्रोथ रेट बेस्ट था, लेकिन फिर भी stock market का रिटर्न जीरो है, because वो भाव में महंगा हो गया था, वैल्यूएशंस महंगे हुए थे।
हम्म हम्म
तो मेरा ये मानना है कि इस market में फिलहाल good news are getting priced in very fast. So अगर सेम गुड न्यूज़ आया तो एवरेज रिटर्न बनेगा, पर अगर थोड़ा भी डिसअपॉइंटमेंट हुआ कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी में या अर्निंग्स में या एक्सपेक्टेशन में, then the market may punish for some time, and that punishment can be sharp price correction और लॉन्ग ड्रॉन zero returns in pockets of companies और सेक्टर्स because आज ऐसा माहौल है जहाँ पे हमने अज्यूम किया है कि हम अठारह से बीस परसेंट से प्रॉफिट ग्रो करेंगे for the next fifteen twenty years, but profit cycles भी है, ऐसा होता नहीं।
ऐसा नहीं होता ऐसा। भाई एक्चुअली we recency bias आपने एकदम सही कहा कि अगर अब पिछला साल में बीस परसेंट रिटर्न मिला तो हम सोचते हैं बीस परसेंट मिला तो बीस परसेंट अगले पाँच साल में इतना हो जाएगा, फिर इतना हो जाएगा, फिर इतना हो जाएगा। अच्छा लॉस हो गया तो अरे यार ये तो डूब गया।
या
मतलब वो अभी हम डिस्कस कर रहे थे टीम में ही कि stock market एक ऐसी जगह है यहाँ पे हर दो तीन साल में एक न्यूज़ आती है, सब खत्म हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। तो वहाँ पे मतलब कहता है कि कुछ भी कहीं पे भी छींकता भी है, कोई छींकता भी है तो सबसे पहले stock market को बुखार आता है कि अरे यार वो यूक्रेन पे ना रशिया की सेना वहां पे पहुंच गई, पहुंच गई stock market के अंदर जब पहुंच गई अरे तो वो stock market से मतलब पहुंच गई, लड़ाई हो गई, लोग मर गए, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मैं पहले गिरता हूँ, तो वो सबसे पहले रिएक्ट करता है।
पहले गिरेगा, बराबर न्यूज़ को रिफ्लेक्ट कर लेता है।
तो सर अभी जैसे जो नया बंदा अगर मार्केट में एंटर कर रहा है उसके लिए बेस्ट असेट क्लास क्या है, क्या करे वो? इक्विटी में इन्वेस्ट करे, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करे, या वो पुराने ट्रेडिशनल उसके मम्मी उसकी मदर कहती है कि यार आप तो बेटा गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए, अपन पहन भी लेंगे अपने काम भी आएगा। उसके फादर कहते हैं कि बेटा कहाँ चक्करों में लग रहे हो आप, तो रियल स्टेट बेस्ट होता है जी, ठीक है ना। और कोई उनके घर में मामा जी फूफा जी कोई पॉलिसी लेके आ जाते हैं <laughs> कि आप तो इस पॉलिसी में लगा दो जी। तो अगला आदमी कंफ्यूज है कि हर आदमी, अच्छा उसको पता है कि मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए और बाद में काम आएगा, लेकिन उसको हर आदमी इन्वेस्ट करने के लिए भी कह रहा है पर अलग अलग असेट क्लास बता रहा है। तो ये जो असेट क्लास मोस्ट पॉपुलर है एक आम आदमी के लिए, तो उसमें उसके लिए बेस्ट कौन सी है? और अगर इन सब असेट क्लास पे अगर वन वन लाइनर में आप कह सके तो it would be much better.
Okay, तो मेरे हिसाब से ना एक कंपटीशन रखना चाहिए हर एसेट क्लास का, और ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंसी के साथ उनके दस से बीस से तीस से चालीस साल का ट्रैक रिकॉर्ड देख लेना चाहिए। उसके बाद हमें डिसाइड करना चाहिए हमें पैसा कहाँ लगाना चाहिए। अब आपने जैसे बताया कि घर में अलग अलग लोग फीडबैक देते हैं। एक्चुअली म्यूचुअल फंड एक ऐसा व्हीकल है, वो एक विंडो है या एक प्लेटफॉर्म है जिसके जरिए आप हर एसेट क्लास में पैसा लगा सकते हो। आपको गोल्ड में लगाना है तो हमारे फंड में, मल्टी एसेट फंड में गोल्ड भी है और गोल्ड का भी एक फंड है। तो instead of going and buying gold and having the issues of making charges, selling करना है, उसको स्टोरेज करना है, उसकी प्योरिटी कितनी होगी, ये सब आपको पता नहीं, झंझट नहीं करना है, तो आप गोल्ड म्यूचुअल फंड में लगा सकते हो। एफडी में लगाना है, एफडी पे टैक्स लगता है, म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म गेन्स का एडवांटेज है। आप डेट म्यूचुअल फंड में भी लगा सकते हो। एफडी में पैसा एक साल, दो साल, तीन साल लॉक रहता है,
एफडी में नॉर्मली वो इन्फ्लेशन भी बीट नहीं कर पाता, तो मोस्टली वेल्थ।
बट वो तो डेट फंड में भी नहीं करेगा।
हाँ
हाँ, तो लेकिन एफडी में सेफ्टी है कि सौ डाला तो एक सौ सात मिलेगा, और शायद एक दो साल ऐसे हो जहाँ इक्विटी में वो सेफ्टी ना हो।
हम्म हम्म
इक्विटी में सौ की वैल्यू कभी कभी नब्बे भी हुई है। कोविड जैसे समय में सौ की वैल्यू साठ रुपया हुई थी।
हम्म
दो हज़ार आठ नौ की क्राइसिस में सौ की वैल्यू चालीस हो गई थी।
हम्म
तो अगर एक साल के बाद अगर आपको पैसे की ज़रूरत है, बेटे के आईआईटी की फ़ीस भरनी है, या आईआईटी की चलो फीस सस्ती है लेकिन कोई बिट्स पिलानी में फ़ी भरनी है, और उसी साल में जीएफसी क्राइसिस या कोविड हो गया, तो उस उस दिन आपको लगेगा कि एफडी बेटर थी, भले इन्फ्लेशन को बीट नहीं किया, या तो एफडी के सामने बॉन्ड या डेट फंड का ऑप्शन है।
हम्म। गोल्स पे डिपेंड करता है टेक्निकली।
गोल्स पे डिपेंड करता है,
अगर आपके गोल्स छोटे हैं तो आपको एफडी या मतलब ऐसी चीजें जो कि लिक्विड हो और सेफ पे जाना चाहिए।
सेफर इन्वेस्टमेंट या लेस वॉलेटाइल इंस्ट्रूमेंट्स पे जाना चाहिए। अब इंश्योरेंस की आप जो बात करते हो, इंश्योरेंस का नीड ही बहुत अलग है। इंश्योरेंस बहुत ही पावरफुल कॉन्सेप्ट है, लेकिन उसकी नीड अलग रीजन के लिए है, इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं है। मुझे नहीं लगता कि इंश्योरेंस पॉलिसी लेके किसी ने वेल्थ क्रिएशन किया हो।
लेकिन नॉर्मली जो आ, एक आम आदमी की बात करी जाएगी, उनको लगता है थोड़ा पैसा कैश में रखा है, थोड़ी सी एफडी पड़ी है, एक मैंने जमीन ले ली और पॉलिसी है मेरी। अच्छा, पॉलिसी में भी क्या है कि जो एजेंट है वो नॉर्मली एजेंट नॉर्मल ना होके घर का ही आदमी, चाचा जी, मामा जी, फूफा जी होते हैं, और वो ऐसे बेचते हैं कि अरे यार ये जो है ना, ये एक पॉलिसी लो, ये बच्चे की पढ़ाई के लिए, बेटी के लिए, ये बेटे की पढ़ाई के लिए, ये तीसरी ले लो आप है ना इसकी शादी के लिए, चौथी ले लो आप रिटायरमेंट के लिए। वो टेक, उनको ऐसा लग रहा है कि हमने चार अलग अलग जगह इन्वेस्ट किया है, वी हैव डाइवर्सिफाइड.
बराबर है।
अब उनको बोलो भाई तुमने डाइवर्सिफाई नहीं किया है, तुमने एक ही चीज खरीदी है चार नाम बोल के, चीज वही ली है, रिटर्न कोई नहीं देगा तुमको।
या
इक्विटी के अलावा शायद रियल स्टेट भी ऐसी चीज है जो इन्फ्लेशन को शायद बीट कर देता है, तो उस पे रियल स्टेट पे एक आपका क्या है वो भी मुझे बात बताएं।
मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ तो मैं जो भी बोलूँगा उसको आप एक पिंच ऑफ सॉल्ट से ले लीजिए। देखिए, ज़्यादा सी एक तो पहले तो ना रियल एस्टेट पे पैसा लगाने के लिए पैसा बहुत चाहिए पहले तो। बहुत कम लोगों के पास हमारे देश में बड़ी टिकट साइज़ है, एंड स्पेशली कोई अगर अपना करियर शुरू कर रहा है, नया नया पहले सैलरी आ रही है, तो वो वेल्थ इनहेरिट करके तो बैठा नहीं है कि डे वन पे कोई फ्लैट खरीद ले या ज़मीन बड़ी खरीद ले।
हम्म,
दूसरा, अभी तक हमारे देश में अभी भी रियल एस्टेट में ब्लैक में बहुत काम होता है, इनएफिशिएंसी बहुत है।
हम्म,
फिर अगर आपने घर खरीद लिया, आप मुंबई का एग्जांपल ले लेता हूँ मैं, मुंबई में रेंटल यील्ड दो टके की है, तो आप चुपचाप बॉन्ड फंड में और एफडी में डाल दो तो छः से सात टका तो वहीं बन जाता है। अब दो टके की यील्ड पे अगर छः सात आठ परसेंट का कंपाउंडिंग होता है ग्रोथ, फिर वो इक्वेशन ठीक बैठेगा।
हम्म,
लेकिन देखा गया है कि जब जब कहीं पे भी रियल एस्टेट की यील्ड, रेंटल यील्ड इतनी कम हो जाती है, उसका मतलब है इस इस एसेट क्लास का भाव बहुत महंगा है। तो मेरा ये मानना है कि real estate has been an asset class जहाँ पे valuation have been very high, specially you know developed states या सिटीज़ में।
हम्म,
और uh, दूसरा इसका मेंटेनेंस का खर्चा, uh, इसमें एंट्री एग्जिट आपको इजीली मिलती नहीं है, लीकेज कॉस्ट है, एंट्री का कॉस्ट, एग्जिट का कॉस्ट, दस साल बीस साल आपने एसेट आपके हाथ में रखा, उसका मेंटेनेंस का कॉस्ट।
लिक्विडिटी भी नहीं है।
इक्विटी में ये सब इनएफिशिएंसीज नहीं है, ये मेरा मानना है। मुझे ये भी पता है एट द सेम टाइम बहुत लोग हैं जिन्होंने सही समय पे कहीं पे ज़मीन खरीद ली और वहाँ पे एक डेवलपमेंट आ गया, वो शहर एक्सपांड हो गया, वहाँ पे एक नया एयरपोर्ट आ गया, तो लोगों ने सौ सौ गुना पैसा बनाया। तो कुछ कुछ पॉकेट्स में रियल एस्टेट ने पैसा बनाया, बट मेरे पास वो एक्सपर्टीज़ नहीं है।
हम्म,
to give that view. और बिकॉज मेरे पास वो एक्सपर्टीज़ नहीं है, मैं अपने पोर्टफोलियो में मेरा रियल एस्टेट का एक्सपोजर ज़ीरो है, एक्सेप्ट my home.
या सीनियर पोर्टफोलियो मिंट में आया था तो आई सीन, तो उसमें आपका शायद हंड्रेड परसेंट इक्विटीज में ही अलग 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 पार्ट में, मतलब कुछ इक्विटी में है, कुछ इसमें हाइब्रिड में, रियल एस्टेट में नहीं था आपका।
या हाँ, नहीं नहीं नहीं, अलग अलग बकेट्स में। हाँ, मेरा 99% <coughs> मेरा 95-97% mutual funds में है। रियल एस्टेट जनरली महंगा है। मैं ये देखता हूँ ना, मैं एक पर्सनल एग्जांपल देता हूँ। 2010 या 11 में मैं यूएस गया था मेरे साले के घर पे, और मुझे मुंबई में घर लेना था, विले पार्ला में।
हम्म।
टूटी फूटी सड़कें हैं, पोल्यूशन है, ट्रैफिक का प्रॉब्लम है। हज़ार स्क्वायर फीट का घर ढाई करोड़ में बिक रहा था और मैं ऑलमोस्ट ख़रीदने के स्टेज पे था। लास्ट मिनट पाँच दस लाख का नेगोशिएशन चल रहा था। फिर मैंने बोला छुट्टी के लिए जा रहा हूँ पंद्रह दिन, वापस आके कर लूँगा। मैं गया पंद्रह दिन। फिलाडेल्फिया में मेरा साला रहता है, वाइफ्स कज़िन ब्रदर, उसका जो घर है वो चार हज़ार स्क्वायर फीट का घर है, दो हज़ार स्क्वायर फीट का वो घर के नीचे क्या बोलते हैं, अंडरग्राउंड ये है, हाँ बेसमेंट है।
हाँ हाँ, गराज बेसमेंट टाइप कुछ,
तो चार और दो छः हज़ार हो गए और दो हज़ार स्क्वायर फीट की लॉन है, वर्ल्ड क्लास वेदर है, वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ आसपास है, बेस्ट इन क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर है। और उसका जो प्राइस था रफली आठ हज़ार स्क्वायर फीट हुई सब मिला के, वो था तीन करोड़ रुपया, ढाई करोड़ और तीन करोड़, और ये हाँ हज़ार।
हजार और आठ हजार।
तो वो जब डेटा पॉइंट देखा तो मुझे लगा कि ये लॉजिकल नहीं है। मैं अपने आप को I will make myself a fool by over paying. तो मैं इस एसेट क्लास को ओवर पे कर रहा हूँ।
हम्म हम्म
और ये हमारे यहाँ पर्टिकुलरली कुछ कुछ शहरों में ये तकलीफ इसलिए बिकॉज डिमांड सप्लाई का प्रॉब्लम है, uh, लोग बहुत आते जा रहे हैं शहर में और डिमांड इतनी है नहीं, कैश में धंधा होता है। आज म्यूचुअल फंड में आप एक रुपया कैश में नहीं ले सकते हो। तो इतना ट्रांसपेरेंट, इतना कॉस्ट, इतना एफिशिएंट और इतना क्लीन एसेट क्लास। तो मेरा ये मानना है कि मेहनत का पैसा मैं क्यों ये सब झमेले में पड़ूँ।
हम्म
uh, हमारा एक फंड है, सबसे पुराना फंड है, जिसका नाम है D S P flexi cap fund. Ninety seven में लॉन्च हुआ था। नाइन्टी सेवन से आज तक ये एक सौ छः गुना ऊपर गया है एन ए वी का। उन्नीस परसेंट सी जी आर कंपाउंडिंग है। uh, हमारे पास तेईस इन्वेस्टर है जो ये सत्ताईस साल रुके हैं।
हम्म। तेईस, ओनली ट्वेंटी थ्री।
तेईस, ओनली ट्वेंटी थ्री। उसके सामने पच्चीस से चार पचास लाख इन्वेस्टर्स, शेयर होल्डर्स है काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज में जिनका आर ओ आई नेगेटिव है या काफ़ी लंबे समय तक नेगेटिव था या प्रॉफिटेबिलिटी नहीं थी। स्कैम्स जहाँ पे अनाउंस हुए थे, स्कैम हुआ, स्टॉक बीस टका गिरा, लोगों ने बोला सस्ता हुआ है चलो खरीद लो, फिर से बैड न्यूज़ आया और बीस टका गिरा और खरीद लो। तो वहाँ पे लोग एवरेजिंग करते हैं। तो ये डायरेक्ट investing का रिस्क है। अगर आप सोचे समझे बिना सिर्फ टिप्स के बेसिस पे खरीदते हो तो, और डेटा यही दिखाता है कि काफ़ी इन्वेस्टर होमवर्क किए बिना वो गेम खेलने जाते हैं।
मतलब वो एक्चुअली क्या इन्वेस्टर हर्ड मेंटेलिटी पे काम करते हैं ना। अच्छा अखबार में इसी के बारे में बात हो रही है, टीवी में यही दिख रहा है, मेरे दोस्त ने भी यही किया, ऑफिस में भी यही चल रहा है, चलो ले लेते हैं, ऐसे ही ले लिया और ऐसे ही बेच दिया।
बिल्कुल। अदर्स आर डूइंग इट, सब करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल,
पर सर वो जो आपका फिगर है वो मेरे को हॉन्ट कर रहा है, मैं इसको और सोचूंगा कि एक ऐसा फंड जिसने 97 से लेके अब तक 27 साल में 106 गुना रिटर्न दिया है, वहाँ सिर्फ 23 लोग ऐसे थे जो उस रिटर्न को कमा पाए, जो वहां से लेके वहां तक रहे।
बिकॉज रुक पाए,
तो 23 में से सर मैं ऐसा मानता हूँ शायद 3 या 4 होंगे जिन्होंने पर्पजली रखा होगा, 19-20 रख के भूल गए, क्योंकि अगर उन्हें याद होता कि हमारा फंड है और टेन एक्स भी हो जाता, वो कहते अरे टेन एक्स हो गया भाई निकालो।
पॉसिबल तो निकाल दिया होता बीच बीच में, बड़ी बात है,
तो 106 अगर किसी ने कर लिया तो ये जितनी भी स्टोरीज आती है ना कि अगर इन्फोसिस में इतना 10 लाख लगाए होते तो आज इतने होते, तो वो जिसने लगाए होते वो 10 लाख वाला क्या 500 करोड़ तक रुका थोड़ी होता।
इतना हो जाता और रुका होता,
वो 10 लाख वाला 20 लाख पे भाग जाता है, कोई 50 लाख पे भागता है, 1 करोड़ पे तो अच्छा अच्छा निकल जाता है।
कोई नहीं रुकता है। बिल्कुल बिल्कुल
वो 500 करोड़ तक की जर्नी कोई रोके वो ऐसा है नहीं कोई।
रेयर है। और अनफॉर्चुनेटली हम जनरेशन तक रुकते हैं गोल्ड में, एफडी में, इंश्योरेंस में और रियल एस्टेट में।
हाँ सर, पीपीएफ में 15 साल बैठता है आदमी, इंश्योरेंस में वो सीधी 20-20 साल तक कराता रहता है, उसमें उसको टेंशन नहीं है।
हाँ, मिनिमम होता है। बिल्कुल बिल्कुल।
तो यही पूरा गेम अवेयरनेस का है।
तो ये गेम लेंथ का है और मेरा ये मानना है कि लोग रुकते क्यों नहीं है, ये अगेन चैलेंज है बिहेवियर में।
हम्म।
सी कंपाउंडिंग का गेम क्या है कि आप पैसा अच्छे पोर्टफोलियो में बना दो, स्टॉक्स डायरेक्टली ले लिया, म्यूचुअल फंड के थ्रू ले लिया, एक बार पोर्टफोलियो बन गया, then get out of the way so that आपका पैसा कंपाउंड हो सके। अब अनफॉर्चुनेटली सो इंश्योरेंस में कभी भी मार्केट आउटलुक नहीं निकलता है, राइट?
हाँ।
कोई मार्केट आउटलुक नहीं देता है कि अब मुझे तेजी लगती है कि मंदी लगती है, तो कस्टमर की लाइफ में कोई स्टिमुलस नहीं मिलता है नया कि वो पॉलिसी को एक बार देख के डिसीजन ले।
हम्म।
रियल एस्टेट के धंधे में भी कोई व्यू नहीं आता है कि इंडिया स्टोरी क्या है, आपका रिटर्न भी लोगों को पता नहीं होता है क्योंकि रिटर्न पब्लिश ही नहीं होता है।
वो किसी ने कहा था एक चीज़ कि अगर रियल स्टेट के भाव भी डेली दिखने लग जाए, ऐसा कोई इंडेक्स हो जो डेली बताए कि आज आपने जो 25 लाख का फ्लैट लिया था आज वो रह गया चौबीस पचहत्तर, आज रह गया चौबीस पच्चीस, तो तुम उसमें भी पैसे नहीं कमा पाओ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आज वो चौबीस हो गया, हाँ बिल्कुल,
तुम रियल स्टेट में कमाई इसलिए पाते हो कि तुम जब एग्जिट की सोचते हो, वो आपने कहा ना कि आज मुझे बेचना है, लेकिन वो 1.5 साल तक बेचेगा ही नहीं, तो ऐसा भाव मिलेगा तुम्हें छोड़ो, तुम छोड़ दोगे तो वो वापस बढ़ जाएगा।
बैरियर्स, बिल्कुल
तो वो लिक्विडिटी नहीं है इसीलिए तो वो बढ़ जाता है, और ये लिक्विडिटी इसको रोक देती है।
बिल्कुल। तो वही किसी ने बोला कि रिटर्न को अगर पकड़ना है तो आपको उस एसेट क्लास को छोड़ देना पड़ेगा, रोज देखने से दूर रहना पड़ेगा, और जितना लंबा आपका समय होगा उतना आपका कंपाउंडिंग ज़्यादा होगा।
तो सर investing का जो गेम है, जो Warren Buffett कहते हैं, Warren Buffett कहते हैं कि stock market एक मशीन है जो इम्पेशेंट लोगों का पैसा ट्रांसफर कर देती है पेशेंट पे।
इससे पेशेंट को पेशेंस,
तो ये जो अपन अगर एक वो वर्ड यूज करें कि जो कहना चुल होती है कि कुछ करें, कुछ करें, रोज मार्केट देखेंगे, रोज सुनेंगे, आज कुछ ले लिया, आज कुछ बेच दिया, इसमें ले लें, उसमें ले लें, कहानी किससे, डिस्कशन, ये आपको शायद अमीर नहीं बनने दे रहे या ये कंपाउंडिंग नहीं होने दे रहे।
कुछ करने की करने की। बिल्कुल नहीं
अगर तुम लेके भूल जाओ, डिस्कशन बंद कर दो, देखना बंद कर दो, मतलब अगर कोई आपने कहीं सही जगह इन्वेस्ट करके कोई पूछे stock market में क्या, बोले यार मैं देखता नहीं हूँ, बोले आपने क्या लिया, बोले मुझे पता नहीं, <laughs> बोले क्या करते, मैंने करता ही नहीं, छोड़ दिया मैंने, पैसे रख के मैं गद्दे के नीचे रख देता हूँ, अब रिटायरमेंट के टाइम गिनेंगे कितने हुए, तो जो डिस्कशन नहीं करेगा उसका शायद पैसा बच जाएगा, डिस उसका बनेगा ही बनेगा।
पता नहीं है। नहीं, शायद नहीं, उसका हंड्रेड परसेंट बनेगा।
तो सर एक चीज़ हो गई, जैसे अभी अगर आप ipo की बात करते हैं फॉर एग्जांपल, अभी ipo market काफ़ी बूम पे चल रहा है। जैसे पहले तो नॉर्मल मेन बोर्ड ipo खूब आते थे, अब ऐसे में ipo आजकल धड़ाके से आने लग गए।
बहुत आ रहे हैं।
पिछले साल लगभग 180 ipo आए, यानी हर दूसरे दिन एक नया एसएमई ipo आया, और इस साल शायद ये रिकॉर्ड टूटे और डेली एक एसएमई ipo भी आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। तो ये ipo में इन्वेस्ट करना कितना सही या कितना मतलब कितना सही डिसीजन है, क्या मानते हैं? ये ipo पहली बात तो इतने ज़्यादा क्यों आ रहे हैं, पहले तो इतने आए नहीं, अब आने लग गए, तो क्यों आ रहे हैं इतने ज़्यादा ipo? और अगर ipo आ रहे हैं तो क्या इसमें लगाना चाहिए, नहीं लगाना चाहिए, और अगर लगाएं तो क्या टिप देंगे आप?
तो पहले तो ipo जब आता है, जो अंडरलाइंग एसेट क्लास है वो इक्विटी ही है। तो आप अगर आज एचडीएफसी बैंक का शेयर है आपके पास तो वो भी इक्विटी है, और जब कोई छोटी बैंक लिस्ट होकर ipo लेके अगर आती है तो वो भी ipo ही है और इक्विटी है।
तो भी इक्विटी है।
तो एसेट क्लास तो सेम है, तो उस एसेट क्लास के डायमेंशंस चेंज नहीं होने वाले हैं।
वो जो फ्रेंजी आई है कि ipo आने लग गए बहुत सारे, तो what happened?
हाँ, तो वो क्यों आते हैं?
Yes,
तो ipo आता है उसका मतलब क्या है? आप किसी से खरीद रहे हो, तो आप अगर किसी से खरीद रहे हो माल तो कोई बेच रहा है, बेच कौन रहा है?
hmm hmm बिजनेसमैन, promoter, hmm
तो वो तो इनसाइडर है सबसे बड़ा, तो वो क्यों बेच रहा है? तो ये जानना ज़रूरी है कि कोई ipo क्यों लेके आ रहा है। अगर वो अपना माल बेचने के लिए लेके आ रहा है because उसको लगता है कि अब मेरा भाव ये तेजी में मुझे अच्छा भाव मिल रहा है तो एक बार थोड़ा कम कर लो, तो then you are giving an exit, आप किसी को एग्जिट दे रहे हो।
hmm
तो उस तरह का investing मैं नहीं करूँगा। लेकिन कोई ऐसा ipo आ रहा है जो बोले कि मैंने बिजनेस मॉडल एक अच्छा क्रैक कर लिया है, अब मुझे स्केल लाना है और थोड़ा और कैपिटल चाहिए, और अलग अलग फॉर्म ऑफ कैपिटल होता है, थोड़ा डेट का कैपिटल है, थोड़ा इक्विटी कैपिटल है, मेरे धंधे के लिए equity capital long term capital हो जाएगा। तो और और वो वो प्रोमोटर की नीयत साफ है, उस प्रोमोटर की नीयत है कि ये अपॉर्चुनिटी इतनी अच्छी है कि मेरे साथ मुझे और शेयर होल्डर्स की भी वेल्थ बनानी है। तो ऐसे ipo में पैसा बनाने का ऑड्स अच्छा है, प्रोवाइडेड जो भाव पे लिस्टिंग हो या जो भाव पे आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है वो सही भाव हो।
valuation should be good.
Valuation should be sensible and sound and reasonable. अगर सौ पचास सौ डेढ़ सौ के भाव मल्टीपल पे अगर कुछ आता है और long term growth rate, see दुनिया भर में लॉन्ग टर्म ग्रोथ रेट सबका वो नॉर्मल ही होता है। बहुत कम कंपनीज है जिनका एबनॉर्मल ग्रोथ रेट होता है, बिकॉज कैपिटलिज्म होने नहीं देगा।
हम्म।
तो जब जब कंपनीज पचास, सौ, डेढ़ सौ पी पे आती है ना, नब्बे नब्बे, ninety, ninety five percent of time पैसा नहीं बनता है। ये मैथमेटिकल बेस रेट्स है। बिकॉज आपने अगर कोई चीज़ पचास के पी पे खरीदी, उसका मतलब है हंड्रेड डिवाइड बाई फिफ्टी, दो परसेंट की यील्ड पे आप खरीद रहे हो, जबकि पूरा का पूरा इक्विटी मार्केट आपके पास बीस के पी पे अवेलेबल है।
हम्म। हम्म।
हंड्रेड डिवाइड बाई ट्वेंटी, पाँच का अर्निंग मल्टीपल है, पाँच का अर्निंग यील्ड है। और ipo अगर पचास सौ के मल्टीपल पे आता है तो आपका डे वन पे अगर अर्निंग यील्ड फेवरेबल नहीं है, तो ये टेक्निक्स जानना जरूरी है। तो सिंगल आंसर नहीं है, <coughs> मल्टीपल।
लेकिन जैसे ipo में मोनोपोली का बिजनेस है तो वहां पे शायद सस्टेन हो सकता है, नहीं?
सो अगेन ये एक नैरेटिव है कि मोनो सो मोनोपोली का बिजनेस है तो आपको ये जानना है कि क्या ये बिजनेस परमानेंट मोनोपोली रहेगा, uh, क्या इसमें कंडीशंस चेंज हो सकती है।
हम्म।
अगर ये मोनोपोली का बिजनेस है तो प्राइसिंग पावर होगा इसके पास, प्राइसिंग पावर होगा तो इसके रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत अच्छे होंगे। तो आपको ये देखना है कि क्या ये इसका आरओई और ग्रोथ रेट क्या है। तो X R O E and Y growth rate का जेड वैल्यूएशन होता है एक नंबर, और ये बहुत ही कॉमन कॉमनली कैलकुलेट हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर एक्स टाइप का ग्रोथ रेट है और वाई टाइप का रिटर्न ऑन इक्विटी है तो एक वैल्यूएशन नंबर जेड आना चाहिए।
हम्म।
मोस्टली ipo क्योंकि किसी को एग्जिट लेना है वो कोशिश करेगा उसको जेड से ज़्यादा मिले, तो वो 1.5 जेड पे आएगा या 2 जेड पे आएगा। और आज के बाजार में जहाँ सबको लगता है कि ये ipo इसलिए पैसा बन रहा है, लाइन लगती है लोगों की, तो आपको सब्सक्रिप्शन भी कम मिलता है। तो सही वैल्यूएशन पे अगर आपने अच्छी कंपनी का ipo लिया तो बहुत अच्छी बात है। जो प्रिंसिपल्स है ipo को एनालाइज करने के are can not be different from the principles जिससे आप कोई भी धंधे को एनालाइज करते हो।
It's all about the equity only.
Ultimately आप धंधा खरीद रहे हो तो आपको ये सोचना है कि अगर ये पूरा का पूरा धंधा मुझे खरीदना है तो मैं क्या भाव पे इसको खरीदूंगा, और क्या ये भाव सेंसिबल है, और क्या ये अच्छा धंधा है चलाने के लिए, क्या ये टफ बिजनेस है या सेंसिबल बिजनेस है।
हम्म।
और फिर ये जो मैनेजमेंट है ये इसको तो सेम प्रिंसिपल आपको अप्लाई करना है, valuation, quality of management, quality of business, quality of investment decision, so on and so forth. Last point, mathematically ये स्टडी किया गया दुनिया भर में और इंडिया में भी कि अगर life long total number of IPO जितने भी आए, अगर वो नंबर सौ है तो अस्सी से नब्बे परसेंट ipo बेंचमार्क को बीट अगले पाँच साल में नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म। Okay.
तो odds are not in your favour, but still कुछ कुछ जेम्स और ज्वेल्स मिलते हैं जो नया इंडस्ट्री अगर कोई लिस्ट होके आ रहा है जिसका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है एंड जैसे मैंने बताया वो शेयर होल्डर फ्रेंडली है, तो हम भी करते हैं ipo में इन्वेस्ट। लेकिन जैसे पिछले दो साल में अगर डेढ़ सौ से दो सौ ipo आए होंगे बाजार में, हमने शायद चार या पाँच में किया होगा।
हम्म। लर्निंग से ही अर्निंग होती है। जितना ज़्यादा आप चीज़ों को सीखते हैं, जानते हैं, समझते हैं, उतना ज़्यादा आपका अर्निंग पोटेंशियल बढ़ता है।
ऑफकोर्स लर्निंग इंपॉर्टेंट है, बट बट हम क्या लर्निंग्स और क्या इन्फ्रेंसेस ड्रॉ करते हैं हर फेज में, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अभी जैसे आज की तारीख में इंडिया में बाहर से जितने भी सीईओज आते हैं ग्लोबल कंपनीज के, वो आके क्या बोलते हैं कि ये सेंचुरी इंडिया की है and we hope that is true, so that gets published.
hmm. Hmm.
Next day उनके इंटरव्यूज आएंगे, हेडलाइंस होगी और वही हेडलाइंस और मैसेजेस व्हाट्सएप पे घूमेंगे और उसी मैसेजेस पे हम लोग थोड़ी तेज़ी करते हैं। और हमारा लर्निंग ये है कि ये दुनिया का बेस्ट प्लेस यही है।
तो दुनिया कह रही है तो या हम्म।
अब सेम सीईओ अगले दिन ताइवान जाता है, because वो तो एक ग्लोबल टूर पे निकला है, राइट? यूएस से आया, उसकी अलग अलग देशों में कंपनी है, तो वो हर देश में जाता है अपने टूर में। तो नेक्स्ट डे वो ताइवान जाता है। अब ताइवान में भी ये बोलता है कि ये सेंचुरी ताइवान का है, बट हमारे एक्सपर्ट्स उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। वहाँ के न्यूज़पेपर में वो इंटरव्यू भी आ जाता है उसका, बट वो आप वो लर्निंग आपने ऐड नहीं की अपने कल के लर्निंग पे। तीसरे दिन वो चाइना में जाता है, जहाँ पे पिछले दस साल बीस साल का रिटर्न नेगेटिव है, फिर भी ये बोलता है ये सेंचुरी चाइना की है। वहाँ तो उल्टा बोल भी नहीं सकता है कुछ, <laughs> वो शायद बाहर नहीं निकल पाए।
हाँ, पता नहीं गायब हो जाए।
तो वो इन्फॉर्मेशन भी हमने, तो हमने इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन और सिलेक्टिव इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे जो लर्निंग्स इकट्ठा की है वो गलत लर्निंग है। अब जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है उसके पास ऐसी बहुत सारी लर्निंग्स होती है, because as I said sources of information भी ज़्यादा है versus a common man.
हम्म, हम्म। Right information is the key. Right information से लर्निंग मिलती है।
Yes, and which is and which has got nothing to do with size of your money is my limited. आज छोटे साइज का इन्वेस्टर भी सही इन्फॉर्मेशन निकाल सकता है, क्योंकि आज, और जो मैंने पहले बताया था आपको कि इन्फॉर्मेशन में डेमोक्रेसी आ चुकी है, इन्फॉर्मेशन की एज है ही नहीं आज। सेम इन Warren Buffett जब अपनी एनुअल रिपोर्ट रिलीज करके बर्कशायर में, जो बर्कशायर नहीं ओमाहा में जो डिस्कशन करते हैं, वो रियल टाइम ट्वीट होता है, इंडिया के छोटे से छोटे गांव में भी पहुंचता है।
हम्म।
यूएस का फेड जब डिसाइड करता है इंटरेस्ट रेट बढ़ाना है या घटाना है, उसका एनालिसिस के साथ रियल टाइम ट्रांसमिशन पूरे देश में, पूरी दुनिया में होता है।
हम्म,
तो information is no longer learning, उसका जो ज्वाइनिंग द डॉट्स है वो रियल लर्निंग है, और वो साइज ऑफ मनी से नहीं आता है, वो आई थिंक इनबॉर्न होना चाहिए। Mostly it is skill, and which is why power law है।
hmm,
देखिए, हर um, आपने आपका खुद का एग्जाम्पल दिया कि um, जितने भी यूट्यूबर्स है या you know digital world के इन्फ्लुएंसर्स है, uh, बहुत ही कम परसेंटेज लोग हैं जिन्होंने एक लेवल ऑफ सक्सेस देखा है, राइट?
हम्म।
ट्राई हज़ार में आपने बोला कि ऐसे दस होंगे, दो पाँच होंगे, हज़ार में पाँच होंगे।
दो पाँच, हाँ, मुश्किल से।
हज़ार लोग सोचते हैं कि मुझे आईपीएल टीम में एंट्री मिलेगी।
हम्म।
मैंने भी सोचा था तब, मैं भी बहुत क्रिकेट खेला था, मुझे भी लगा था कि बिकॉज मैं अपने कॉलेज की टीम में बहुत अच्छा खेलता था और मुझे लगा कि मेरा तो हक है सिलेक्ट होना, यू नो वर्ल्ड अनफेयर है और करप्शन है, ये है, मुझे नहीं मिला। But I always thought that I will play cricket for India, but ultimately ग्यारह ही लोग आते हैं। तो वैसे ही investing में बहुत ही कम लोग इवेंचुअली अच्छे इन्वेस्टर बन पाते हैं, और उसका कोई कनेक्शन मेरे हिसाब से साइज ऑफ कैपिटल से नहीं है।
आपकी लर्निंग से बेसिकली लर्निंग सही सोर्स से सही लर्निंग हो एक डायरेक्शन में तो ठीक है।
सच है। और आपके अंदर एक रिफ्लेक्शन की एबिलिटी होनी चाहिए, ये मल्टी डायमेंशनल लर्निंग को इकट्ठा करके।
तो सर इसमें जैसे अभी एक चीज़ है कि एक नॉर्मल इन्वेस्टर के अपने अपने फंडामेंटल होते हैं, कोई सही कोई गलत। आप इतना बड़ा फंड मैनेज करते हैं डीएसपी में, लगभग डेढ़ लाख करोड़ का लगभग फंड आप आज के डेट में मैनेज कर रहे हैं, तो ये इतना बड़ा फंड मैनेज कर रहे हैं, तो इसके पीछे आपका माइंडसेट क्या रहता है, आपकी प्रिपरेशन क्या, इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी आप फॉलो करते हैं इन्वेस्ट करने के लिए?
तो किसी ने मेरा एक इंटरव्यू लिया था और उसका टाइटल रखा था the man who manages one lakh forty seven thousand crore. First disclaimer कि मैं ये पूरा पैसा मैनेज नहीं करता हूँ, मैं फंड का सीईओ हूँ, मेरी एक बड़ी टीम है, चालीस लोगों की टीम है और हर आदमी थोड़ा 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 पैसा मैनेज कर दिया है और एक फॉर्मूला है, एक प्रोसेस है।
हम्म, ठीक है।
जनरली हमारा बिलीफ सिस्टम ये है, जो मैंने अपने कॉन्वर्जेशंस में भी बताया कि हम कोशिश करते हैं आ, आ, सही कंपनीज को सही भाव पे खरीद के सही समय के लिए रखने के लिए। ये हमारे हमारी टेक्निक या फॉर्मूला बोल सकते हो। और जो भी हमारी फॉर्मूला है हमारे वेबसाइट पे हमने बहुत ही ट्रांसपेरेंटली लिख के डाल दी है। तो अगर किसी को जेन्युइनली इंटरेस्ट है सीखने में भी, समझने में भी, तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके हमारे हर फंड मैनेजर की एक इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी का डॉक्यूमेंट है, दस से बारह पेज का डॉक्यूमेंट है, जिसमें हमने बहुत ही सिंपल भाषा में समझाया कि हमें कौन कैसी कंपनीज अच्छी लगती है।
हम्म, हम्म,
हमने ये भी समझाया कि पैसा कैसे बनता है बाजार में। तो मेरे से आपने जितने सवाल जवाब किए उसका बहुत सारा जवाब शायद उन डॉक्यूमेंट्स में आपको मिल जाए कि कौन से तरह की कंपनी लॉन्ग टर्म में विनर्स होती है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, उसके ऑपरेटिंग मैट्रिक्स क्या होते हैं, हम इसको कैसे समझते हैं।
हम्म,
तो हर फंड की जो डिज़ाइन है वो हमने अपने वेबसाइट पे डाल दी है। But in common terms most of the parameters that we have, we look for high return on equity, companies which can grow at roughly two times of GDP.
hmm,
अगर जीडीपी छः सात परसेंट से ग्रो होती है और अपनी कंपनी बारह से चौदह टके से ग्रो कर सकती है, और प्रॉफिट uh, का जो प्रॉफिट टू कैपिटल रेशियो पंद्रह से बीस, हमारे पोर्टफोलियो का आर ओ इज़ रफली अठारह उन्नीस परसेंट है।
ओके,
तो इस companies which have a high R O E generally are perceived to be quality companies. तो क्वालिटी अच्छी हो, गवर्नेंस अच्छा हो, हम कंपनीज के अकाउंटिंग पॉलिसीज़ को देखते हैं, कहीं पे अगर मैनिपुलेशन होता है, अकाउंटिंग में मिस रिप्रेजेंटेशन होता है, जनरली इस कंपनीज को हम कंप्लीटली इग्नोर करते हैं, वो भले stock market में बहुत अच्छा करे। तो ये कुछ रूल्स हमने बनाए हैं जिससे एक डिसिप्लिन investing का तरीका हो और अलग अलग एसेट क्लास में सेम रूल्स को हम अप्लाई करके अपने पोर्टफोलियो को बिल्ड करते हैं। But all I am saying is that this one and half lakh crore is मैंने is distributed across different asset classes. India के स्टॉक्स है, इंडिया के बॉन्ड्स है, दुनिया के स्टॉक्स है um, और प्रेशियस मेटल्स है। ये चार एसेट क्लास के, के अंदर हमारा पैसा डिप्लॉय होता है।
ओके। एक लास्ट चीज़ अपन इसको कंक्लूड कर रहे हैं। आपका बीस पच्चीस साल के एक्सपीरियंस के हिसाब से जो भी व्यक्ति stock market में अभी वर्किंग कर रहा है एज ए इन्वेस्टर या एज ए इन्वेस्टर आना चाह रहा है, कौन सी दो तीन चीज़ें टिप्स आप उसको कहोगे कि भैया पच्चीस साल के अनुभव से बता रहा हूँ, ये दो तीन चीज़ें ये कर लेना सफल हो जाओगे, या एंड दो तीन चीज़ें ये कभी मत करना, ये करोगे तो फिर फेल होना तय है। ये क्लोजिंग रिमार्क्स है अपने सर।
तेजी में रिस्क मत बढ़ाना, मंदी में रिस्क को बढ़ाना, ये पहला रूल है।
टिप्स पे और व्हाट्सएप पे अमीर नहीं बनोगे, वहाँ पे पैसा गंवाने का चांस बहुत ज़्यादा है। लॉन्ग टर्म को रिस्पेक्ट करो, टाइम को रिस्पेक्ट करो, लेंथ को रिस्पेक्ट करो, तो पैसा बनाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। These are three learnings that I have had for myself.
Great sir, जा जा प्लीज।
Last point, सबसे इंपॉर्टेंट, पास्ट रिटर्न्स को चेज मत कीजिए और फास्ट रिटर्न्स को चेज मत कीजिए, क्योंकि ये एसेट क्लास साइक्लिकल है। तो जब जब पास्ट रिटर्न ख़राब होते हैं तो फ्यूचर अच्छे होते हैं, और जब जब पास्ट रिटर्न बहुत ज़्यादा होते हैं, लॉन्ग टर्म एवरेज से बहुत दूर ज़्यादा होते हैं, फ्यूचर में ख़राब होते हैं। तो होता क्या है कि आज इन्वेस्टमेंट को सिलेक्ट करने का जो तरीका है ना, लोग क्या करते हैं कि आके वेबसाइट पे देखेंगे पिछले एक दो तीन साल के बेस्ट परफॉर्मिंग फंड क्या है, तो जो भी बेस्ट परफॉर्मिंग फंड पिछले तीन साल के है वो आपके नहीं है, आपके फ्यूचर के भी नहीं है, वो जिसने तीन साल पहले डाला था उसके है।
उसके
तो वो एक बहुत गूगल को एक सर्च बार में वो एक फिल्टर डाल देना चाहिए, जब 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 कोई सर्च करे show me the best performing funds, it should add a disclaimer, they are the best performing funds of the past, not the future. They are the best performing funds of someone who invested on that day, not you. Your best performing funds will be very different than the best performing funds that I am showing you right now. Now, that is one of the worst way of investing. और ये मैंने खुद भी दस साल बहुत ही बेहतर तरीके से प्रैक्टिस करके गलत रिजल्ट्स कमाए, मतलब बहुत ही ख़राब रिटर्न्स उसकी वजह से आए।
हम्म,
दो हज़ार आठ में वो ट्यूबलाइट हुआ कि आई थिंक हावर्ड मार्क्स की किताब में लिखा था कि past returns belong to investors of the past, आपके लिए नहीं है, और रिटर्न साइक्लिकल है। तो अगर रिटर्न साइक्लिकल है और आपके है नहीं, तो वो कंडीशन पे आप क्यों डिसाइड कर रहे हो?
क्यों डिसाइड कर रहे हो सर?
तो वो ट्यूबलाइट जब हुई तब मैंने अपने इन्वेस्टमेंट के तरीके को चेंज किया। तो मैंने बोला कि मुझे पहले तो अच्छा फंड मैनेजर चाहिए, और अगर उसके रिटर्न साइक्लिकल होने वाले हैं, बिकॉज एसेट क्लास साइक्लिकल है, तो वो जब ख़राब समय से गुजर रहा है तब मैं उसमें ज़्यादा पैसा लगाऊंगा। जब तीन साल पहले दो हज़ार इक्कीस में मैंने घर खरीदा, और मुंबई में घर घर खरीदना मतलब आपके पोर्टफोलियो का बहुत बड़ा अमाउंट चला जाता है, तो जो मेरा बेस्ट परफॉर्मिंग फंड था उसको मैंने रिडीम किया, not the one which was worst performing.
हम्म,
और अगले तीन साल में दो हज़ार इक्कीस से आज चौबीस में जो फंड मैंने रिडीम किया वो मोस्ट वो हमारे लिस्ट ऑफ फंड में उसका रिटर्न एक्चुअली कम है, और जो उस दिन खराब दिख रहा था वो आज एक्चुअली बेस्ट रिटर्न है। तो returns fluctuate because of cycle, so don't chase what has given very high returns and don't get out of what has given very low returns, provided uh, they are managed with the sound principles.
hmm, Got it, got it. So wonderful discussion.
Thank you.